गुड मॉर्निंग वेलकम टो हम्रम क्लासेज शोराए के सुब आफसार पर कुछ दिन हम लोग वीडियो नहीं बना पा रहे थे हाई से हम लोग फिर से शुरू कर रहे हैं चलिए हम लोग परसेंटेज का कोस्टेन चल रहा था आज पांच छोटो कोस्टेन सोल्व करेंगे पहला नमर कोस्टेन एक परिक्षा में किसी प्रत्यासी ने तीश परिक्षा में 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 अंतर निकालते हैं तो एक जन को प्राप्थ हुआ 40% अंक दूसरे जन को प्राप्थ हुआ 30% दोनों का अंतर हो जाएगा 10% एक जन फ्यल हो जाता है पास-मार्ट से कम और एक जन पास-मार्ट से जयदा लाता है इसलिए क्या हो जाता जाएगा एक जन छोс अंख और लानें से पास हो जाता है दूसरा परत्रासी चो अंक ज्यादा लाया है इसलिए दोनों का जोड हो जाएगा तो दोस परत्रिशद बराबर हो जाएगा बारा तो हमको लागा हैं 100% 100% अधिकतम अंक फुल मार्क मतलब 100% इसलिए 100% बराबर 12 बटी वाला 10 गुनाई वाला 100 स्विन स्विन किंसेल आपका अधित अंग हो गया 120 यह हो गया अंसाथ चलिए नेक्स्ट को सेथ किसी परिच्छा में एक परिचासी ने 30% अंग प्राप्त किये और 25 अंगों से फेल हो गया उसी परिच्छा में दूसरी परिच्छासी ने 40% अंग प्राप्त किये और पास होने के अंगों से 25 अंग अधिक प्राप्त किये पास होने के अंगों का परिच्छत वियाद किजिए अर्साथ पास परसेंटेज निकालना है पासिंग परसेंटेज तो यहाँ एक प्रत्याशी को 30% अंग प्राप्थ हुआ, दुसरे प्रत्याशी को प्राप्थ हुआ 40% तो अंतर हो जाएगा 40% माइनस 30% अर्थाथ 10% 10% किसके बराबर हो जाएगा? एधिन 25 मार्क से फेल हो जाता है और एधिन 25 मार्क जादा लाता है पासमार्क से तो हो गया 10% बराबर हो गया 25 प्राप्थ 25, 50 तो यहाँ आपको निकालना है 33% पास्मार्क निकालना है कितने अंकों से फेल हो जाता है 25 अंकों से फेल हो जाता है तो 50 बराबर 10 हो गया तो 25 बराबर क्या हो जाएगा 10 बटे 50 गुना 25 25 बराबर जाएगा 10 बटे 50 गुना 25 तो पांच परसेंट बराबर हो गया 25 तो पास परतिसत पास मार्क परतिसत या परतिसत पास मार्क बराबर उसने लाया था 30 परतिसत लेकिन फेल हो गया कितना अंकों से फेल हो गया 25 अंकों से फेल हो गया 25 अंक का मतलब हो गया 5 परसेंट अर्था 30 परतिस परतिस परतिसंट है कारेक्ट अंसार एक परिक्षा में हरी को कुल अंकों के आसी परतिसत से आठ अंक कम प्राप्त होता है और रवी को कुल अंकों का 70 परतिसत से 5 अंक अधिक प्राप्त होता है रवी को प्राप्त अंकों की संख्या ज्याद करे जबकि दोनों के प्राप्त अंकों का अंतर 2 है तो किसी प्रिक्षा में हरी को कुल अंकों का 80 परतिसे 8 अंक कम प्राप्त होता है तो हरी को प्राप्त होता 80 परतिसे 8 कम कम मतलब मैनास जबकि रवी को प्राप्त हुआ 70 परसेंट से 5 अधिक अधिक मतलब प्लास दोनों का अंतर कितना दिया हुआ है दो दिया है दोनों को प्राप्त अंकों का अंतर दो दिया है तो चलिए 80 परसेंट माइनस 8 माइनस 70 परसेंट माइनस प्लास में माइनस दो तो 80 में से 70 परसेंट कटाव किए 10 परसेंट यह जाएका दो 8 और 5 दोनों माइनस जोड हो जाएगा माइनस 13 हो जाएगा 13 उदर चल जाएगा तो पलास हो जाएगा अर्थात 15 हो गया तो 70% निकालेंगे क्योंकि हमनों को रभी का प्राप्तांक निकालना तो रभी को कितना प्राप्त हुआ कुल अंकों का 70% तो 70% ब्रावर 15 बटे 10 गुना 70 सुनुशुणु केंसेल गुना कर दिये 7 पंजे 25 साथ कम 7 दस तो 70% से कितना प्राप्त हुआ उसको 5 अंक अधिक 70% से 5 अंक अधिक प्राप्त हुआ तो रभी का प्राप्तांक हो जाएगा 5 जोड़ हुआ उसमें 5 अधिक विला उसको 70% से 105 प्लास 5 110 यह हो गया एंचार चलिए नेक्स्ट क्रोस्चिन किसी विद्याले में 75% विदार्थी पास हुए 75% विदार्थी पास हो गये अर्था 25% फेल हो गये तथा 20 फेल हो गये किसी दूसरे विदार्थी से पहले विदार्थी के अपरिक्षा 20 विदार्थी अधिक परिक्षां वैठे तथा पहले विदार्थी के अपरिक्षा 10 विदार्थी अधिक पास हुए दूसरे विदार्थी में विदार्थियों के परतिशत्ता जो पास हुए हैं तो 75% विदार्थि पास हो गए अर्थात फेल केतना हो गए 25% 75% फेल हो गए अर्थात पास फेल हो गए 75% पास हो गए तो 25% फेल हो गए कितना विदार्थि 20 तो 25% बराबर हो गया 20 तो 100% बराबर टोटेल विदार्थि इसका मतलब 20 बटे 25 गुना हंड्रेड 25 चारे सो अर्थात तोटेल विदार्थि कितना थे 80 विदार्थि थे इन में से पास हो गए इन में से पास हो गए है 80 का कितना 75% 25 ती आपचात्तर 25 चारे सो चारे कम चार चार दुने आठ आर्थात 60 विदार्थि पास हो गए पहले विद्धालाई छे, दुसरे विद्धालाई छे, दुसरे एश्कुल से, दुसरे एश्कुल से, केतना विदार्थी एक्जाम बैचे? 20 विदार्थी अध्हीक परिक्चाम बैठे तो यह टोटल स्टुडेंट क्या थना है टोटल स्टुडेंट टोटल स्टुडेंट पहले वाला विद्दाला इसे 20 विदार्थी अध्हीक बैठे अर्थात केतना हो गया 80 उसमें था 80 प्लस 20 हो गया आपका 100 पास केतना जन हो गये पास हो गये पहले वाला विद्दाले से 10 विदार्थी अध्हीक पास हो गये अर्थात कितना 70 तो टोटेल इसुडेंट है 100 दुसरे विद्धाले में और पास हो गए 70 अर्थात 100 में 70 अर्थात एही हो गया एंसार 70 पर्थेन विदार्थी दुसरे विद्धाले से पास हुए एक पुस्तक के 50 पर्थेन पेज सफेद हैं सेस के 40 पर्थेन पेज हरे हैं तथा सेस बचे 50 पेज पिले हैं तो बताइए पुस्तक में हरे रंग के कितने प्रिष्ट हैं एक पुस्तक जो है मालिया कूल प्रिष्ट होगी आपका के के का 50 पर्थेन सफेद है तो बाकी कितना पच गया तब 50 पर्थेन पचा बाकी सेस इतना पचा हुआ इसका सेस का 40 पर्थेन पेज हरे हैं सेस का 30 पर्थ हा रहे हैं तो सेस कैतना प्रिष्ट हा पहत्यों सेस का इतना फ्र Allez कर रहा है तो इतनों प्रथी के है कि यृद्ध में नियुक् Ming क्या कि 1250 सपेद है तो क्या कि हम लोग के इंटू के मंदर कूल माना कूल इंटू 100-50 सपेद को घटाव कर दिया 50-50 बटे 100 हो गया फिर 6 जो सेस बच गया सेस इवला हो गया सेस का 40% हरे है सेस का 40% 40% अगर हरे है तो केतना बच जाएगा 100-40 अर्था 60 बड़ाबर केता हो जाएगा ये एक सो पेचास कैंसल किजिए जिरो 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 पांच तिया पंदरो छो पंजे तीस तो के बड़ाबर के बड़ाबर हो गया एक गुना हो जाएगा इसके साथ 500 ये टूटल पेज टूटल पेज हो गया आपका 500 इन में से जो है कि निकालना हम लोग हरे रंग के प्रिष्ट हरे रंग के कितने प्रिष्ट है हरे रंग के कितने प्रिष्ट है तो टूटल का आपका सफेद सफेद जो है 50 परसेंट है तो सफेद को गटाव कर दिए हंडेड में से 50 गड़ाओ करने पर 50 बटी 100 फिर क्या है यह जो सेश सेश का 40 परसंट हरे है तो 40 परसंट निकालना होगा क्यों हरे रंग निकालना होगा तो सेश का 40 परसंट क्या है वो नीले है हरे है कैंसिल किजी जीरो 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 पचीश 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 के सो तो सो पेज जो है सो प्रिष्ट जो है हरे रंग के हैं चले नेक्स कोस्टन सूल करते हैं हरी लाल ने 40% मसिनरी में, 25% बिल्डिंग में, 15% कच्चे समान में, तो 5% फर्रिचार में खर्च किया, ये भी उसके पास 305 रुपिये बचे हो, तो उसके पास कुल कितना धन था, तो हरी लाल ने क्या किया, 40% मसिनरी में खर्च किया, 25% बिल्डिंग में, 15% कच्चे समान में खर्च किया, और 5% जो फर्रिचार में खर्च किया, तो टोटल खर्च किया, उसने कुल खर्च, कुल खर्च हो गया, उसका, मसिनरी में 40%, 25% बिल्डिंग में, 15% कच्चे समान में, और 5% जो है, किस में खर्च किया, फर्रिचार में, टोटल खर्च हो गया, उसका, 48, 85, 85%, तो बचत कितना हो गया तब, बचा कितना हो उसके पास, 15%, 100 में से 50 घटाव कर दिजिए, 15% बच गया, ये 15% किसके बराबर होगा, 305 के बराबर, क्योंकि 305 जो है, रुपिया बचा हुआ है, इसलिए 100% निकालिए, कुल धन निकाल ना होगा, आमनोंको, तो 100% बराबर हो जागा, 305, बचे, 15, गुना, 100, केंसेल किजिए, 5 सीकेंट चिल किजिए, 5, 3, 15, 5, 2, 10, 5, 36, 5, 5, 3, 3, 8, 24, 3, 7, 21, अर्था, 8, 7, 00, इतना रुपिया जो हाँ, उसके पास था, झाल झाल, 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 झ